गुरु का स्थान दोष कैसा है? देखिए, जो दोष बृहस्पति की वजह से बनते हैं, गुरु की वजह से बनते हैं, उनकी इंटेंसिटी ज्यादा होती है। इसीलिए अगर गुरु का स्थान दोष कुंडली में है तो उसको समझने की आवश्यकता है, क्योंकि ये स्थान दोष ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा नकारात्मक मामला है, लेकिन ये कभी-कभी बहुत ज्यादा निगेटिव हो जाता है। ये दोष बनता है बृहस्पति के कारण। जिस भाव में बृहस्पति स्थित होता है, जिस भाव में बृहस्पति बैठता है, उसका नाश कर देता है। अगर बृहस्पति लग्न में बैठ गया तो स्वास्थ्य को नुकसान जरूर पहुंचाएगा। अगर बृहस्पति दशम भाव में बैठ गया तो करियर में बाधाएं पैदा करेगा। बृहस्पति जहां बैठते हैं उस स्थान को नुकसान पहुंचाते हैं, और जहां पर बृहस्पति की दृष्टि होती है वो स्थान शुभ हो जाते हैं, पवित्र हो जाते हैं। इसीलिए जिस स्थान में बृहस्पति पाया जाता है वहां पर स्थान दोष देता है। अगर पंचम भाव में पाया जाए, संतान भाव में बृहस्पति पाया जाए तो संतान नहीं होती या संतान होने में दिक्कतें पैदा होती हैं। पंचम भाव में बृहस्पति का होना संतान के लिए अच्छा नहीं होगा। सप्तम भाव में, सातवें भाव में बृहस्पति बैठ गया तो या तो विवाह नहीं होगा या वैवाहिक जीवन बेहद खराब होगा, बेहद निगेटिव होगा। यानी बृहस्पति जिस भाव में बैठेगा उस भाव से संबंधित गुणों को समाप्त करेगा, उस स्थान को नुकसान पहुंचाएगा। बृहस्पति का बैठना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। वो जहां बैठते हैं उस भाव को, उस स्थान को नुकसान जरूर पहुंचाते हैं और इसका प्रभाव जीवन में जरूर दिखाई देता है। अगर धन भाव में बृहस्पति बैठ जाए, कुछ विशेष स्थितियों को छोड़ करके धन भाव में बैठा हुआ बृहस्पति दरिद्रता देता है। धन भाव में बैठा हुआ बृहस्पति जीवन भर व्यक्ति को भटकाता है, जीवन भर व्यक्ति के जीवन में भटकाव पैदा करता है। व्यक्ति थोड़े थोड़े पैसे कमाने के लिए इधर उधर भटकता रहता है।
अगर चतुर्थ भाव में बृहस्पति बैठ जाए तो जीवन भर अस्थिरता बनी रहती है। कम से कम जीवन का जो पहला हिस्सा है, 40 साल तक का जो जीवन है वो संघर्ष में बीतता है। 40 वर्ष के बाद इस स्थिति में धीरे धीरे सुधार होना शुरू होता है। तो मोटे तौर पे ये बात समझिए कि गुरु जहां बैठेंगे वहां पर नुकसान पहुंचाएंगे, वहां पर दिक्कत पैदा करेंगे, और जहां पर उनकी दृष्टि होगी उस स्थान को, उस ग्रह को, उस भाव को लाभ देंगे। अब अगर बृहस्पति कुंडली में कहीं ऐसी जगह बैठ गए हैं जहां से आपके जीवन में बाधा आ गई है, जहां से आपके जीवन में रुकावट आ गई है, तो इस दोष को भंग कैसे करेंगे? जिस भाव में ये ग्रह दोष है, जिस भाव में बृहस्पति बैठे हैं, उस भाव को मजबूत करने के उपाय करिएगा। सप्तम भाव में बैठे हैं, विवाह नहीं हो पा रहा है, तो सप्तम भाव को मजबूत करने के प्रयास करेंगे। रोज सुबह एक बार विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करेंगे। नित्य प्रातः एक बार विष्णु सहस्त्रनाम पढ़ना बहुत अच्छा होगा। अगर बृहस्पति का स्थान दोष कुंडली में है तो बृहस्पतिवार को गुड़ और चने की दाल का दान करिएगा। अपनी अंगुलियों में या तो पीतल की अंगूठी या सोने की अंगूठी जरूर धारण करिएगा। अपनी अंगुली में सोना या पीतल पहनना आपके लिए बेहतर होगा। और अगर कुंडली में बृहस्पति स्थान दोष है या बृहस्पति से संबंधित कोई भी दोष है तो मांस और मदिरा से परहेज करिएगा, क्योंकि अगर बृहस्पति का कोई दोष कुंडली में है और आप मांस मदिरा में लिप्त होते हैं तो इसके परिणाम आपके लिए गंभीर होंगे। ये दोष और भी ज्यादा निगेटिव होगा।